किंद्री मज्ट्र पशुपालन एवं डेरी राज्य बंत्री डॉक्टर संजी कुमार बाल्यान ने आज रिशिकेश में योगोट्सों में भाग लिया तथा अंतररास्टी योग दिवस 2022 के लिए उल्टी गिंती समारों को संबोधित भेगिया गंगागाट पर रुपस्ते जनसमू को संबोधित करते हुए डॉक्टर बाल्यान ने कहा कि उत्राखन योग की जनमेस्थिली है और इसके काया कल्प के लिए इससे बहतर कोई जगय नहीं हो सकती किंद्री मंत्री ने कहा कि प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी ने योग को विश्व के मांचितर पर ला दिया है हमारे योग गुरु विश्वे के लिए हमारे सांस्कृतिक राजदूत रहे हैं उन्होंने कहा कि अंतरवरास्टी ये समुदाय अब शारिरिक और मनुवैग्यानिक अल्यान को बढ़ावा देने में योग के मूलिक को स्विकार करने लगा है केंद्री मंत्री ने आगे कहा कि सरकार 13 मार्ट से 21 जून 2022 तक 100 शहरों में अंतरवरास्टी योग दिवस की 100 दिनों की उल्टी गिंती का समारो मना रही है मस्य पशुपालन एवं डेरी मंत्राले आज सूमनात रिशिकेश कन्या कुमारी में योग उत्सों मना रहा है श्री बालियान ने लोगों से योग को जीवन शाली के रूप में अपनाने की अपीर के उत्राखन राजी को प्रभावित करने वाले मुद्दों के बारे में उल्लेक करते हुए डॉक्टर बालियान ने कहा कि क्रिशी को पशुपालन के साथ पूरक बना कर पहाडों से पलायन को कम किया जा सकता है उन्होंने ये भी कहा कि केंद्रिय मत्स पशुपालन एवं डेरी मंत्राले ने 2014 से एक लंबा रास्ता तैय किया है जब इसका कुल बजट 1500 करून रुपए था जबकि आज खुरपका, मुपका, रोकेटीका करण के लिए एक उप स्कीम का परिव्याय 12,500 करून रुपए का है उन्होंने समारों में उपस्तित किसानों से पशुधन के लिए प्रजिनन फार्म शुरू करने के लिए 50 प्रतिशत की सबसीडिय उपलब्द कराने वाली स्कीम का लाव उठाने की अपील की डॉक्टर बालियान ने कहा कि केंद्र सरकार उत्राखन के पशुपाला किसान समुधाय के साथ दुरुड़ता से खड़ी है और इसके विकास के लिए हर संभो सहायता प्रदान करेगी योग सत्र से पहले डॉक्टर बालियान ने पशुलोग फार्म का दौरा किया तथा राश्टी पशुधन मिशन के तहत राज्य बकरी तथा भेट प्रयुक्षाला का उगाटन किया उन्होंनी प्रगती शील पशुधन किसानों के एक प्रतिनिदी मंडल के साथ भी परस्वर बातचीत की इसकारिक्रम में उत्राखंड सरकार के कैबनेट मंत्रियों शी सुबो दुनियाल तथा शी सौरब बहुडा ने भी भाग लिया